नमस्कार दोस्तों, Gargiclasses पर आपका स्वागत है। आज हम Rajasthan Art and Culture में बात करेंगे जो हमारी पेंटिंग्स की सीक्वेंस चल रही थी, जिसमें दो वीडियोस ऑलरेडी अपलोड किए जा चुके हैं। आपने अभी तक वो नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक गेट कर सकते हैं Rajasthan Art and Culture वाला, और उसमें आप देखोगे तो ऑलरेडी दो वीडियोस अपलोडेड हैं, वो देख सकते हो। ठीक है, उसके अलावा जो भी कोर्सेज और वीडियोस जो अवेलेबल हैं उनकी भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है प्लेलिस्ट्स के, और उसके अलावा फिर भी आप और देखना चाहें तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएं, डिटेल देखें, बहुत सारी प्लेलिस्ट क्रिएटेड है वहाँ पे, आपके जो काम की हो आप फॉलो कर सकते हो। और बाकी नोट्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन बहुत जने कमेंट में पूछते रहते हैं कि सर नोट्स कैसे गेन करें, नोट्स कैसे गेन करें। इसका सिंपल सा प्रोसेस है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए टेलीग्राम चैनल का लिंक गिवन है। उस लिंक को जैसे ही आप ज्वाइन करोगे टेलीग्राम चैनल को, वहाँ पर एक पिन्ड मैसेज है, मैसेज को पिन किया हुआ है बिल्कुल टॉप पे, और आप उस पर जैसे क्लिक करोगे मैसेज पे सीधा पहुँच जाओगे। और आप उस मैसेज को अगर पढ़ते हो, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में एक डायरेक्शन दी हुई है कि किस तरीके से आपको एक टोकन मनी पे करनी है, स्क्रीनशॉट लेना है, टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम चैनल पर वही मैसेज में कंटेक्ट नंबर गिवन है, उन कॉन्टैक्ट नंबर पे आपको स्क्रीनशॉट भेजना है। आपको थोड़े टाइम के अंदर अंदर ही नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएंगे। ठीक है, अभी जो नोट्स अवेलेबल हैं वो Rajasthan geography, Rajasthan history, Rajasthan art and culture और World Geography, इनका कंपाइलेशन बहुत हद तक कंप्लीट है। World Geography, Rajasthan हिस्ट्री और ज्योग्राफी ये तो देखो कंप्लीट है। आर्ट एंड कल्चर अभी ट्वेंटी नाइन्थ लेक्चर तक कंपाइल्ड है, बाकी कंपाइलेशन अभी जल्दी कर दूंगा। जैसे आज पेंटिंग कंप्लीट हो गई ना तो आपको जल्दी अपडेट मिल जाएगा। ठीक है, और अगर आप Gargiclasses को कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो हमेशा हम welcome करेंगे उस चीज़ को, और thank you उन सब के लिए जिन्होंने अभी तक बहुत ही कंट्रीब्यूट, बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है हम लोगों के लिए, जिससे कि आज ऑलमोस्ट एक साल से भी ज़्यादा हो गया Gargiclasses सर्वाइव कर रहा है और आप लोगों का साथ देने के लिए हमेशा तैयार है। ठीक है, तो अब चलते हैं वीडियो के मेन कंटेंट पे। आज की फर्स्ट स्टाइल है पेंटिंग की, that is Hadoti style, जिसमें Bundi स्टाइल की हम बात करेंगे। अगर Bundi की पेंटिंग स्टाइल की बात करें तो ये सबसे ज़्यादा फ्लोरिश कब हुई थी, the most मतलब फ्लोरिश हुई थी मोस्टली किस टाइम पे, राव सुरजन सिंह के टाइम पे। राव सुरजन सिंह हाड़ा, क्योंकि हाड़ौती वाला रीजन है हाड़ा, और किंग्स के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं हिस्ट्री में। इसके अलावा आप देखोगे यहाँ पर जो पेंटिंग्स हैं उनमें नाक जो है वो पॉइंटेड नोज है, एकदम फ्लफी से एक चीक्स हैं, गाल थोड़े मोटे हैं, स्मॉल स्ट्रेचर है, हाइट ज़्यादा नहीं है। अगर कोई भी पेंटिंग में आप देखोगे रेड एंड येलो कलर, ये तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि रेड एंड येलो कलर की थीम तो बहुत कॉमन रही है राजपूत पेंटिंग्स में। ठीक है, ये कुछ लोकल कैरेक्टरिस्टिक्स को शो कर रही हैं इन पेंटिंग्स में। इसके अलावा इन पेंटिंग्स में आप देखोगे फाइन क्लोथ्स एंड डोम्स, ठीक है, इनकी प्रेजेंस पेंटिंग में इंडिकेट करती है कि इस पेंटिंग स्टाइल में या बूंदी स्टाइल पर मुगल इन्फ्लुएंस भी रहा है। तो ये दोनों चीज़ें हमें ध्यान रखनी है, फाइन क्लोथ एंड डोम्स। इसके अलावा आप देखोगे ये जो पेंटिंग्स है ये मेनली बेस्ड है कृष्ण लीला पे, राम लीला पे, ऐसे ही बारह मासा, बारह मासा हंटिंग के सीन है, एलिफेंट की फाइट्स हैं, हॉर्स रेसेस हैं, बर्ड्स हैं, एनिमल्स हैं, फ्रूट्स हैं, फ्लावर्स हैं, मतलब नेचर के बहुत ज़्यादा करीब है। तो ये जो बर्ड्स, एनिमल्स, ये जो है ना, ये इसकी फीचर्स हैं। कई बार इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, स्टेटमेंट दे देंगे, उनमें से पूछेंगे बर्ड एंड एनिमल जिस पर्टिकुलर पेंटिंग स्टाइल की फीचर्स हैं, तो बूंदी स्टाइल आप पिक कर लेंगे। इसके अलावा आप देखोगे जो, अ, फीमेल फिगर्स हैं उनमें उनकी आंखें जो है ना, उनकी आंखों के अपर एंड लोअर जो लाइंस हैं वो पैरेलली आकर के फिर एक दूसरे को ज्वाइन करती हैं। ये एक सिग्निफिकेंट फीचर है फीमेल का, अगर फिगर की बात की जाए, जो इन पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर स्कूल ऑफ पेंटिंग में देखा जा सकता है। इसके अलावा आप देखोगे यहाँ पर एक चित्रशाला, चित्रशाला की पेंटिंग है जो कि कलर्ड पेंटिंग है। ये बनवाई गई थी राव या महाराव उम्मेद सिंह के टाइम पे, जो कि बेस्ट एग्जाम्पल है बूंदी स्कूल और या फिर बूंदी स्टाइल ऑफ पेंटिंग। तो चित्रशाला ज़रूर याद रखना आप, ये एक सिग्निफिकेंट नेम है। और अगर प्रोमिनेंट पेंटर्स की बात करें तो उनमें एक तो है रामलाल, एक है अली रज़ा और एक है हसन। ये कुछ नाम है, हमें ध्यान रखने हैं। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट पेंटिंग स्टाइल है वो है कोटा। ये देखो, वैसे तो आपको पता ही है कि हाड़ौती वाले रीजन में बूंदी से फिर कोटा अलग हुआ था, तो इंडिपेंडेंटली इस स्कूल का स्टैब्लिशमेंट या स्टाइल का स्टैब्लिशमेंट हुआ था महारावल राम सिंह के टाइम पे। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरा, जब हम कल्ट्स की बात कर रहे थे तो वहाँ पर वल्लभ कल्ट की जब बात आई थी ना, तब हमने देखा था कि कोटा में भी एक इसकी मतलब इस पर्टिकुलर कल्ट की प्रेजेंस है। तो इसमें आप देखोगे ये जो पेंटिंग्स है ना, कोटा पेंटिंग्स, उन पर वल्लभ कल्ट का इन्फ्लुएंस देखा जा सकता है। यहाँ पर कोर्ट के सीन्स हो गए, प्रोसेशंस या फिर जुलूस जिनको बोलते हैं उनके सीन, कृष्ण लीला, बारह मासा, राग रागिनियाँ, बैटल सीन और हंटिंग के सीन्स को डिपिक्ट किया हुआ है इन पेंटिंग्स में। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो राव शत्रुशाल, ठीक है, उनके टाइम पे जो एक कह सकते हो कि भगवत की जो कंसाइज वॉल्यूम है उसकी पेंटिंग बनवाई गई थी, ठीक है। भगवत की कंसाइज वॉल्यूम मतलब छोटा वॉल्यूम, उसकी पेंटिंग बनवाई गई थी शत्रुशाल के टाइम पे, जो कि दुर्जन साल के एयर थे, ठीक है। आयर, आयर का मतलब क्या होता है? उत्तराधिकारी, ठीक है। इसके अलावा मिनिएचर पेंटिंग की बात करें कोटा की, उसकी प्रोग्रेस रजिस्टर की गई थी मेनली 1750 से 1850 के बीच में, ठीक है। और उस टाइम पेट्रोनेज देने वाले जो किंग हुआ करते थे, एक तो थे ये शत्रुसाल जो थे, इनको छत्तरसाल भी बोला जाता था, ठीक है। और राम सिंह के टाइम पे, ये दो इंपॉर्टेंट, राम सिंह का टाइम हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि किस तरीके से कोटा की जो पेंटिंग स्टाइल है उसको इंडिपेंडेंस मिली या इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी क्रिएट कर पाई थी। कलर्स की बात करें तो red, yellow, blue, green, white, ये कुछ इंपॉर्टेंट कलर्स हैं जो कि यहाँ पर पेंटिंग्स में आपको देखने को मिलेंगे। ओके, चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है Jaipur स्टाइल। Jaipur स्टाइल की अगर बात करें तो ढूंढाड़ रीजन की जब बात आती है तो ढूंढाड़ रीजन में देखो Jaipur, शेखावाटी और अलवर का ज़्यादातर हिस्सा आ जाता है अगर ढूंढाड़ की बात करें तो। अभी हम बात करें Jaipur स्टाइल की। जैसा कि हमें पता है, हमने हिस्ट्री में ऑलरेडी बात की है बहुत बार कि Jaipur घराने की या घराना नहीं सॉरी, Jaipur जो, अ, रॉयल फैमिली है उनका रिलेशन मुगल्स के साथ में बहुत ज़्यादा था, ठीक है ना, अकबर के टाइम से ही था। तो इस वजह से Jaipur स्टाइल की पेंटिंग्स पर आपको मुगल स्टाइल का इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा। ईश्वरी सिंह जो कि सवाई जय सिंह के बेटे थे, उन्होंने ईसर लाट करके एक, एक, एक टावर बनवाया था, आप कह सकते हो बड़ा। उस टावर में उन्होंने बहुत ही मतलब आर्टिस्टिक पेंटिंग्स भी बहुत बनवाई थी। इवन उनका खुद का एक पोर्ट्रेट बनवाया गया था और पेंटर था साहिब राम, ठीक है। तो ईसर लाट, ईश्वरी सिंह, जो कि इसके बारे में भी हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि ईश्वरी सिंह के बारे में किस तरीके से माधो सिंह और ईश्वरी सिंह के बीच में बैटल था और इसी ईसर लाट में फिर उन्होंने सुसाइड कर लिया था। वो सारी चीज़ें हमने देख ली, मराठों के डर से वो सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी देख लिया, ठीक है। पोर्ट्रेट की बात करें ईश्वरी सिंह की तो वो किसने बनाया? साहिब राम ने। इसके अलावा इम्पोर्टेंट किंग है सवाई प्रताप सिंह। उनके टाइम पे बहुत सी पेंटिंग्स ड्रॉ करवाई गई थी पेंटर्स के द्वारा। तो आप देखोगे महाभारत, रामायण, कृष्ण लीला, गीत गोविंद और कामसूत्रा जैसी कई इम्पोर्टेंट, अ, टेक्स्ट थी, उनको इन्होंने पेंटिंग के तौर पे डिपिक्ट करवानी, करवाया था, ठीक है, सवाई प्रताप सिंह। मिनिएचर स्टाइल की बात करें, जो छोटी इमेजेस होती है ना, छोटी पिक्चर्स, अगर उनकी बात करें तो Jaipur में वो मेनली 1700 से 1980 एडी के बीच में फ्लोरिश हुई। और ये पीरियड आप मानोगे 1700 तो आप देखोगे सवाई जय सिंह का जब रूल आया था ना, वो 1699 से 1743 एडी तक था। तो इसी टाइम पे आप देख सकते हो मेनली पेट्रोनेज मिली थी। तो सवाई जय सिंह फर्स्ट जिन्होंने Jaipur को स्टैब्लिश किया था, उन्हीं उन्होंने मिनिएचर स्टाइल पेंटिंग को पेट्रोनेज प्रोवाइड की थी। इसके अलावा आप देखोगे महाराजा सवाई प्रताप सिंह, जिनकी बात हम ऑलरेडी देख चुके हैं, जिनका रीन रहा था 1779 टू 1803 तक, वो एक मतलब इनका पीरियड जो था ना, इनकी रीन का टाइम, इनके राज का टाइम, वो भी ग्लोरियस पीरियड के तौर पे कंसिडर किया जाता है। सवाई जयसिंह का पीरियड तो था ही, अब ये और पीरियड ग्लोरियस माना जाता है। इसमें आप देखोगे जो राजे थे बहुत सारे किंग्स, उनकी पेंटिंग्स बनवाना, रागमाला की थीम पे पेंटिंग बनाना, ऐसे श्रीमद् भगवत गीता हो गई, दुर्गा सप्तशती हो गई, इन पर बेस्ड बहुत सारी पेंटिंग्स ड्रॉ करवाई थी महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने। अगर प्रोमिनेंट पेंटर्स की अगर हम बात करें तो वो है मोहम्मद शाह, गोविंद, घासी, साहिब राम, लाल चित्रा, लाल चितारा, राम, रामजी दास हो गए, सालिग्राम हो गए, त्रिलोक हो गए और रघुनाथ। ये कुछ इंपॉर्टेंट नेम्स हैं, एक दो बार आप इन पे नज़र ज़रूर मारना जिनसे आपको कुछ आइडिया लग सके। चलते हैं नेक्स्ट पेंटिंग स्टाइल पे। नेक्स्ट पेंटिंग स्टाइल है Amer स्टाइल। Amer को देखो अम्बावती नगरी के नाम से भी जाना जाता था और आपको पता है Jaipur से पहले कछवाहों की ये कैपिटल हुआ करती थी। ठीक है, यहाँ पर भी मुगल स्टाइल का इन्फ्लुएंस देखा जा सकता है पूरा। और पेंटिंग्स की बात करें तो कृष्ण लीला, लैला मजनू, एलिफेंट और हॉर्सेस की इमेजेस और रेसलिंग, कुश्ती वाले जो सीन है वो आपको बहुत देखने को मिल सकते हैं Amer स्टाइल पेंटिंग में अगर बात की जाए तो। नेक्स्ट स्टाइल है अलवर स्टाइल। देखो राजपुताना की अगर स्प्लेंडर को देखना है ना कि वाकई में कितना वैभव रहा है, वो आपको अलवर स्टाइल में देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा वो ही थीम कृष्णा लीला, राम लीला, नेचर के बहुत सारे सीन, राग रागिणी, इन पे बेस्ड बहुत सारी पेंटिंग्स बनवाई गई थी अलवर में। ठीक है, अलवर स्टाइल जो है स्कूल, अम, पेंटिंग की उसमें देख सकते हो। अब आप देखोगे Jaipur से अगर आप निकलते हो दिल्ली की तरफ तो अलवर बीच में आता है, तो वैसे ही आप थोड़ा आइडिया लगा सकते हो कि यहाँ पर Jaipur स्टाइल पेंटिंग्स और दिल्ली की जो पेंटिंग स्टाइल है उनका एक मिक्स मिलेगा यहाँ पर। और आप देखोगे कि अलवर की जो ये पेंटिंग स्टाइल है इसको आइडेंटिटी कब मिलना शुरू हुई, जब राव राजा बख्तावर सिंह यहाँ के रूलर बने और फिर उसके बाद में विनय सिंह। तो दो इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं जो कि आर्ट लवर थे या फिर आर्टिस्टिक खुद को कंसिडर किया कर सकते थे, हम मान सकते हैं ये चीज़। तो राव राजा बख्तावर सिंह और एक विनय सिंह। इनमें सीन्स देखोगे, जैसे हमने बात की कि नेचुरल सीन बहुत ज़्यादा है, तो इनमें देखोगे जैसे फॉरेस्ट होना, गार्डन्स का, ग्रूव्स का, विहार विहार हो गए, पैलेसेस हो गए, ये बहुत ज़्यादा डोमिनेट करते हैं इन पेंटिंग्स में। मेनली अगर देखा जाए इस पेंटिंग की शुरुआत, मतलब ये जो स्टाइल थी, इस स्टाइल की पेंटिंग्स की शुरुआत कब मानी जाए तो राजा प्रताप सिंह के टाइम पे 1775 एडी के टाइम पे कंसिडर की जाती है। और जैसा कि हमने ऑलरेडी देखा कि विनय सिंह बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर रहे हैं अलवर रीजन की अगर बात करें, और उन्हीं के टाइम पे एक तरीके से बहुत सारी पेंटिंग्स बनवाई और एक डिफरेंट आइडेंटिटी मिली अलवर की पेंटिंग को। तो इन्हीं के टाइम पे मिनिएचर पेंटिंग बनवाई गई थी और बहुत शानदार प्रोग्रेस रजिस्टर की थी मिनिएचर पेंटिंग ने। इवन इन्होंने गुलिस्तान एक मैन्यूस्क्रिप्ट जो कि महात्मा शेख सादी ने बनाई थी, लिखी थी, उसकी पेंटिंग भी बनवाई थी। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रखना कि विनय सिंह के टाइम पे ही मिनिएचर पेंटिंग्स ने ट्रेमेंडस प्रोग्रेस रजिस्टर की थी। साथ में गुलिस्तान एक मैन्यूस्क्रिप्ट है, उसको लिख बनाया कि किसने लिखा था? महात्मा शेख सादी ने। उन उस स्क्रिप्ट को पेंटिंग के तौर पे किसने प्रिंट करवाया तो वो था विनय सिंह। और पेंट करने वाले पेंटर्स का नाम एक तो थे गुलाम अली और दूसरे थे बलदेव। ये दो नाम बड़े इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखिएगा, ये इन्फॉर्मेशन बहुत गजब है। इसके आगे आप देखोगे तो बलवंत सिंह, इनकी बात करें तो इनके टाइम पे आप देखोगे जो चंडी पाठ करके एक मैन्यूस्क्रिप्ट थी उसकी पेंटिंग इन्होंने बनवाई थी बलवंत सिंह ने। और कुछ इंपॉर्टेंट या प्रोमिनेंट जो पेंटर्स थे इसके अलवर स्कूल के या अलवर स्टाइल के, अलवर पेंटिंग स्टाइल के, तो उसकी बात करूँ तो जैसे गुलाम अली, बलदेव, डालचंद, सालिग्राम, बुद्धा, नानक, जगन्नाथ, राम गोपाल, राम सहाय, विष्णु प्रसाद और जमुना दास। ये कुछ इंपॉर्टेंट नेम्स हैं जो कि अलवर पेंटिंग स्कूल से एसोसिएटेड हैं। आगे देखते हैं। इसके अलावा छोटे लाल और बालेश्याम, ये भी दो इंपॉर्टेंट और पेंटर्स थे अलवर स्कूल के। अब बात करते हैं फाइनल स्कूल के जो हैं अजमेर स्टाइल। देखो मिनिएचर आर्ट की बात करें ना राजस्थान में तो वर्ल्ड फेमस जो है वो है अजमेर की जो पेंटिंग है मिनिएचर, वो ये हमें ध्यान रखना है। दूसरा, इसकी एक अलग ही आइडेंटिटी है। आप देखोगे यहाँ पर इस स्टाइल को रॉयल पेट्रोनेज तो मिला ही, एक कॉमन मैन ने भी बहुत सारी पेंटिंग्स बनाई हैं अजमेर स्टाइल में। तो दोनों का कंट्रीब्यूशन ये एक, एक आप कह सकते हो डिस्टिंग्विश करने वाली आइडेंट मतलब फीचर है इस पर्टिकुलर पेंटिंग स्टाइल का। यहाँ पर आपको पेंटिंग्स में बड़े-बड़े महल, पैलेसेस से भी, पैलेसेस से एक गरीब की छोटी सी हट मतलब झोंपड़ी तक भी दिखाई दे सकती है। यहाँ पर फीमेल और मेल की जो फिगर्स हैं उनकी बात करें तो फीमेल हैं, उनके लंबे बाल हैं कमर तक के, ठीक है, लंबे हाथ हैं, इवन फिंगर्स जो हैं वो आर्टिस्टिक हैं और शार्प हैं।
मेहंदी लगी हुई है हाथों पे, और जो औरतों ने जो कपड़े पहन रखे हैं उनमें लहंगा, बासेड़ा या फिर लुगड़ी, ऐसे करके कुछ इंपॉर्टेंट उनके आउटफिट्स हैं। इसके अलावा मेल फिगर्स की बात करो तो उनकी आंखें गोल हैं, ठीक है। इसी तरीके से जो जुल्फियाँ आई हुई है, लॉन्ग लॉक ऑफ हेयर, लंबी लंबी जुल्फियाँ दिखाई हुई है, मस्टेच हैं, मूछें हैं, वो शार्प और कर्ली हैं, घुमावदार, बियर्ड है फेस पे। साथ में इन्होंने कमरबंदी पहन रखा है, पायजामा पहन रखा है, इवन मुगल और राठौड़ी टाइप की जो पगड़ियाँ हैं, टर्बन्स हैं, वो भी पहनी हुई दिखाई दे सकती हैं इस वाली पेंटिंग स्कूल में। साथ में मेल्स की जो फिगर हैं उनमें आप देखोगे कुछ और डेकोरेटिव ऑर्नामेंट्स आप देख सकते हो, जैसे तुर्रा, कलंगी, सरपेच, और जो मोतियों की माला है, पर्ल नेकलेस, वो भी है, और हाथ में है स्वॉर्ड, तलवार भी इनके हाथ में आप देख सकते हो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं इनके यहाँ पे। और इस पर्टिकुलर स्टाइल के प्रोमिनेंट पेंटर्स की बात करें तो उनमें चांद तैयब जी नवला, एक तो ये नाम है, दूसरा है राय सिंह भाटी, लाल लालजी भाटी और नारायण भाटी और रामा। ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रोमिनेंट मेल पेंटर्स थे। तो एक लेडी पेंटर भी थी, उनका नाम था साहिबा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने आज पेंटिंग पूरी कंप्लीट कर दी है और इस तरीके से हम अब आपको जल्दी ही अपडेट मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे कि नोट्स कंप्लीट हो जाएंगे, ये जो कंटेंट है अभी तक का यहाँ तक। और कोशिश ये की जा रही है कि आज से, आज हो गई डेट अराउंड, क्या डेट हो गई आज, हाँ thirty first of January twenty twenty one, तो हम आपके लिए अब राजस्थान इकोनॉमी और Rajasthan political and administrative setup, इसके भी अब वीडियोस आपको जल्दी ही मिल जाएंगे इंग्लिश मीडियम में, क्योंकि इनकी डिमांड भी बहुत ज़्यादा आ रही है। तो आप Gargiclasses को फॉलो करते हो, करते रहो, और RAS की प्रिपरेशन आप कर रहे हो ना, तो डेली बेसिस पे मंडे टू सैटरडे आपको सुबह एडिटोरियल वीडियो मिलता है और शाम को न्यूज़ एनालिसिस मिलता है इंडियन एक्सप्रेस का। उसको फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उसमें आपको करंट अफेयर आपको अपडेट होगा, इश्यूज आपके क्लियर हो जाएंगे। इसमें क्या होगा, करंट अफेयर और स्टैटिक पोर्शन पैरेलल चलता है ना, तब तैयारी होती है शानदार वाली, ठीक है। तो यहीं पर वीडियो ख़त्म है। Thank you very much.